नमस्कार, मैं हूं आलोक और आप देख रहे हैं times of UP. इस समय हम मौजूद हैं जनपद सुल्तानपुर में और ये थाना क्षेत्र लगता है जयसिंहपुर। आपको बता दें कि जयसिंहपुर में आजकल चोरों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि कहीं भी किसी को भी निशाना बना रहे हैं। हाल ही में आपको बताएं कि जयसिंहपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत मैं इस समय मौजूद हूं, गांव बिसुनदासपुर है। यहाँ पर एक छोटा सा जनसुविधा केंद्र खुला है जिसका नाम है अयांश जन सुविधा केंद्र। यहाँ पर आपको बता दें कि कल चोरों ने वारदात को अंजाम दिया है और आपको बताएं कि मेरे पास जो इस जनसेवा को चलाते हैं उनकी द्वारा जो सूचना दी गई, तकरीबन यहाँ जो है लाखों के सामान अनुमान लगाया जा रहा है कि यहाँ पर चोरों ने उस पर हाथ साफ किया है। उन्हीं से बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि अभी तक पुलिस इस पर क्या एक्शन ले रही है। और चूंकि कई घटनाएं ऐसी हुई हैं इस जयसिंहपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत चोरी की, जिसका अभी तक कोई खुलासा नहीं हो पाया, जो ठंडे बस्ते में डाल दी गई। एक बार फिर चोरों ने जन सुविधा केंद्र को निशाना बनाया है और इस पर पुलिस आखिर कितना सक्रियता से कार्य करती है, अपने आप में एक सवाल है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सूरभान यादव है।
सूर्यभान जी, आ, कब आप ही के यहाँ जनसेवा केंद्र में चोरी हुई थी?
जी सर, कल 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 रात को पर हुए थे। जी सर।
तो आ, कितने बजे लगभग ये घटना हुई थी?
अब हम तो रात में बंद गए, जब मैं सुबह आया यहाँ नौ बजे तो मैं देखा ताला वाला सब टूटा था सर। ताला वाला टूटा था तो मैंने यूपी एक सौ बारह पर फ़ोन किया, वो आए अपनी जांच करके गए, उसके बाद कोई कार्रवाई नहीं हुई अब तक। हाँ
तो इसमें जो है आपने एप्लीकेशन दिया थाने पर कि नहीं?
जी सर, मैं एप्लीकेशन थाने पर दिया था, एस ओ को दे के आया था।
तो अभी तो अज्ञात के खिलाफ एफआईआर दर्ज होगी,
भाई अभी तक कोई नहीं सुनवाई हमारे पर कोई नहीं हुआ, वो अब क्या करे वो वो जाने।
क्या आप भी हैं आवारा पशुओं से परेशान या करना चाहते हैं जमीन संपत्ति या घर की सुरक्षा का उचित समाधान? तारबंदी अब हुई बेहद आसान। केजीएन वायर सर्विस, हमारा पता है एक बटा पाँच सौ अठहत्तर वरदान खंड, गोमती नगर, लखनऊ। नजदीकी branch near corporation bank, Maharua, Ambedkar Nagar, Sultanpur.
FIR भी दर्ज नहीं हुई।
नहीं सर।
क्या क्या गायब हुआ है?
यहाँ सर दो डिवाइस है, प्रिंटर, बैटरा और दस हज़ार रुपया कैश। जी।
तो ये सारी चीज़ें जो है नोट करके ले गए हैं थाने वाले।
थाने वाले नहीं, वो तो चौकी वाले, मैंने एप्लीकेशन वहीं पर लिख कर मैं दिया वहाँ थाने में।
कितने चौबीस घंटे हो गए,
जी सर, चौबीस घंटे हो गए हैं, कोई एफ I R दर्ज नहीं हुआ।
अभी तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई। तो आप समझ सकते हैं कि अच्छा, कोई आपके पास केवल जैसे जीविका चलाने का केवल एक यही साधन था।
जी सर, हमारे यही जीविका। जी सर।
जी, तो आप समझ सकते हैं कि यही वो जनसेवा केंद्र चलाते हैं। कल चोरों ने इसी दुकान को निशाना बनाया। क्यों दिखा रहा हूँ, आपको लग रहा होगा कि इस खबर को भी कवर कर रहे हैं, लेकिन बेहद जरूरी इसलिए है क्योंकि जयसिंहपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत कई दिनों से मुझे लगता है कि कई ऐसी चोरी की घटनाएं हुई हैं जिनका खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो है पुलिस के इकबाल पर भी सवाल उठता नजर आ रहा है, चूंकि यहीं से कुछ ही दूरी पर सेमरी चौकी है और यहीं से अगर इस तरफ जाएंगे आप तो पीढ़ी चौकी पड़ती है और दूसरी तरफ देखेंगे आप सेमरी चौकी पड़ती है। लेकिन इसके बावजूद भी चोरों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि पुलिस को सीधा चेतावनी देते हुए यहाँ जनसुविधा केंद्र को निशाना बनाते हैं। तो आपको क्या लग रहा है, पुलिस कार्रवाई कर रही है या फिर उसमें भी हिलावाली चल रही
अभी कोई कार्रवाई नहीं, हम हम कैसे जाने, जब कार्रवाई होगी तभी तो मैं जानूंगा। जी।
है? एफ आई आर नहीं दर्ज हुआ।
एफ I R भाई नहीं दर्ज हुआ।
तो आप समझ सकते हैं कि अभी तक जो है एफआईआर नहीं दर्ज हुआ है। आ, हो सकता है कि जांच पड़ताल अभी चल रही हो, जांच का विषय है। फिलहाल इस मामले का खुलासा हो पाएगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। कैमरा पर्सन ब्रिजेश के साथ Alok Dubey, times of UP, Sultanpur.